खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
aam aadmi party के नेताओं के भी बयानात सामने आ रहे हैं और इसी कड़ी में manish sisodia ने एक ऐसे वीडियो की बात कही है जिसको लेकर कई गंभीर सवाल खड़े होंगे। manish sisodia दिल्ली के उपमुख्यमंत्री हैं। उन्होंने कहा कि दरअसल बस में दिल्ली पुलिस के लोगों ने आग लगाई है। तो बहुत ही चौंकाने वाली ये बात, उस वीडियो का जिक्र जो किया है manish sisodia ने, हम आपको दिखाएंगे भी। दिल्ली पुलिस पर बहुत ही गंभीर आरोप लगाया सिसोदिया ने। बस में पुलिस ने आग लगाई है, भीड़ ने नहीं। वीडियो में पुलिस बस के अंदर कुछ डालती हुई नजर आ रही है, यह कहना है manish sisodia का। उन्होंने ट्वीट किया है अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से, चुनाव में हार के डर से बीजेपी दिल्ली में आग लगवा रही है, आप किसी भी तरह की हिंसा के खिलाफ है। यह तो बात उन्होंने उस पर लिखी है, एक वीडियो भी ट्वीट उन्होंने किया है। यह बीजेपी की घटिया राजनीति है। वीडियो में देखें किस तरह से पुलिस के संरक्षण में आग लगाई जा रही है। यानी जो कुछ हुआ, क्या उसमें पुलिस की मिलीभगत थी? यह एक बहुत बड़ा आरोप लगा दिया है aam aadmi party के नेता manish sisodia ने। एक वीडियो भी उन्होंने ट्वीट किया है और उसके बारे में उन्होंने ये बातें कही हैं। अब आपको दिखाते हैं वो वीडियो जिसका जिक्र कर रहे हैं manish sisodia. ये देखिए, आप देखेंगे एक बस खड़ी है और एक पुलिस वाला बस के अंदर दाखिल होता हुआ दिख रहा है। और इससे पहले बस के अंदर सब कुछ सामान्य है, हालांकि ऐसा लग रहा है कि बस के शीशे टूटे हुए हैं। और ये देखिए, एक हाथ में कोई कंटेनर है पुलिसकर्मी के, उसे लेकर बस के अंदर वो दाखिल होता है। दूसरी तरफ जाता हुआ शख्स नजर आ रहा है पुलिस वाला। अब सवाल यह कि आखिर ये क्या हो रहा है। एक आदमी आप देखेंगे जो हेलमेट पहनकर वहां पर नजर आया, जींस पैंट उसने पहन रखी थी। अब सवाल यह कि क्या यह पुलिस वाला हो सकता है? अब सवाल यह कि आखिर कौन है। इस वीडियो ने कई गंभीर सवाल खड़े किए हैं। और जैकेट वैसे पुलिस वाली है जो पुलिस वाली, पुलिस वाले अमूमन पहनते हैं इन मौकों पर, बुलेट प्रूफ या फिर ताकि उन पर हमला हो, पत्थर बरसाए जाएं तो कुछ ना हो, उस तरह की जैकेट है। अब जो गतिविधियां इस वीडियो में नजर आ रही हैं उनके पीछे अपने आप में कई सवाल हैं। पुलिस संरक्षण में क्या आगजनी हुई है, यह एक बड़ा सवाल है। manish sisodia ने यह वीडियो ट्वीट किया है, यह हम आपको बता दें, उनके हवाले से यह वीडियो जारी किया गया है।
इस वीडियो में आप देख पा रहे थे कि एक शख्स हाथ में कंटेनर लेकर उधर की ओर जाता है बस की तरफ। तब तक इस बस में आग नहीं लगी थी, बस के शीशे हालाँकि टूटे हुए नजर आ रहे हैं और बताया जा रहा है कि इसी बस में बाद में आग लगी। तो क्या वाकई पुलिस की इसमें कोई मिली भगत है, यह सवाल है। manish sisodia ने जो ट्वीट किया है उसके आधार पर कई सवाल खड़े हो गए हैं इस वीडियो को लेकर, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने सीधे तौर पर aam aadmi party के नेताओं पर आरोप लगाया था। अब कंटेनर में क्या है यह साफ नहीं है, क्या कोई ज्वलनशील पदार्थ है, पेट्रोल डीजल जैसी चीज है या फिर पानी है, यह भी नहीं पता। सवाल कई हैं कि क्या वाकई इस वीडियो में जो गतिविधि नजर आ रही है उसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि पुलिस वाले ने ही बस में आग लगा दी या पुलिस वालों की कोई भूमिका थी आग लगाने में। ये तमाम सवाल हैं और जांच के बाद ही ये साफ हो पाएगा। एक पीले रंग का कंटेनर आप देख रहे हैं एक पुलिसकर्मी के हाथ में और वो तेजी से बस के पीछे की तरफ जाता हुआ नजर आया। ये देखिए एक बार फिर से सामने से ये वीडियो आप देखिए, ये पुलिसकर्मी हाथ में कंटेनर लेकर बस के पीछे के हिस्से की तरफ जाता हुआ दिख रहा है। हालाँकि जब जांच होगी उसके बाद ये साफ हो पाएगा कि आखिर क्या कहानी है इस वीडियो की। इसके आधार पर manish sisodia ने जरूर यह गंभीर आरोप लगाए हैं कि जो कुछ हुआ वो पुलिस के संरक्षण में हुआ, यानी उनका यह कहना एक लिहाज से कि यह सब कुछ जो हुआ है यह पुलिस ने या तो किया या पुलिस की मिलीभगत है। तो क्या जो बस में आग लगी है, जो आगजनी की घटना हुई है, वो भीड़ की तरफ से ये चीजें नहीं की गई, क्या इन सब के पीछे पुलिस ही है? यह एक बड़ा सवाल जरूर है। हालाँकि बहुत कुछ स्पष्ट नहीं है इस वीडियो में। जो पुलिस वाला हाथ में कंटेनर लेकर जा रहा है पीले रंग का, अब इसके अंदर क्या है, क्या वाकई कोई ज्वलनशील पदार्थ है जिसकी मदद से वहां आग लगाई गई या पानी है? और पुलिस का भी इस पर बयान आ गया है। वरुण जैन मेरे सहयोगी मेरे साथ इस वक्त जुड़ गए हैं। वरुण, पुलिस क्या कह रही है?
देखिए, दिल्ली पुलिस के एडिशनल पीआरओ अनिल मित्तल का कहना है कि जो जो डब्बे से बस के अंदर कुछ डालता हुआ दिख रहा है वो पानी है। पुलिस जो है आग को बुझाने की कोशिश कर रही है। आप उस विजुअल से भी देख सकते हैं जो लोकल लोग हैं वो पानी भरकर लेकर आ रहे हैं। जो बाइक थी पहले उसको वहां पर बुझाने की कोशिश की है और उसके बाद जो पानी का डब्बा था उसको दूसरे पुलिस कर्मियों ने लेकर बस के दूसरी तरफ से गया है और बस के अंदर डाला है। दिल्ली पुलिस का कहना है कि बस के अंदर भी आग लगा दी गई थी, उसको पहले ही इस बस के अंदर उसको पहले ही नियंत्रित कर लिया गया। तो कहीं ना कहीं दिल्ली पुलिस का ये साफ कहना है कि पुलिस ने इस तरह की किसी घटना को अंजाम नहीं दिया और जो शख्स को आप हेलमेट पहने देख रहे हैं वो पुलिसकर्मी है। और इस तरह की स्थिति में अखिलेश ऐसा देखा गया कि पुलिस सिविल ड्रेस में भी मौजूद होती है, हेलमेट लगा लेती है क्योंकि पुलिस की तरफ से पत्थरबाजी किए जा रहे थे, हाथों में डंडा है, वो पुलिसकर्मी है जिसने बुलेट प्रूफ जैकेट भी पहनी हुई थी। और जब बाइक्स को आग लगा दी बस के अंदर कुछ आगजनी की, तब लोकल लोगों की मदद से वो पानी मंगवाया गया और, और जो फायर एक्सटिंग्विशर का जो सिलेंडर होता है उसकी मदद से पहले बाइक बुझाने की कोशिश की गई और उसके बाद जो पानी था उसको बस के अंदर डाला गया है। हालांकि अब ये जांच का विषय है, जिस तरीके से aam aadmi party ने आरोप लगाए हैं, ये जो वीडियो है इसको, इसको ट्वीट किया, इसके पिक्स को ट्वीट किया, लेकिन इससे ये कहीं साफ नहीं हो जाता है कि पुलिसकर्मियों ने बस में आग लगाई है। उस कंटेनर में क्या था उस पर दिल्ली पुलिस का कहना है कि वो पानी था और बस में जो आग लगी थी अंदर उसको बुझाने की कोशिश की गई है।
जी चलिए वरुण जैन, बहुत बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए आपका। तो मनीष सिसोदिया जो अपने ट्विटर हैंडल पर एक वीडियो के जरिए कॉन्स्पिरेसी थ्योरी लेकर आए थे, उसे दिल्ली पुलिस फिलहाल खारिज कर रही है।
जी।
और अब आपके सामने एक बार फिर से वो दृश्य जिसने आज कई गंभीर सवाल खड़े किए, दिल्ली में आखिर क्या हो रहा है। और ये वो बस जिसका वीडियो manish sisodia ने ट्वीट किया, जिसको लेकर हमने आपसे कहा कि कुछ सवाल खड़े हुए हैं, लेकिन कुछ साफ नहीं है कि आखिर पुलिस वाले क्या कर रहे हैं, ये जो गतिविधि है इसके पीछे मकसद क्या है, क्या आग को बुझाने की कोशिश की जा रही है। हालांकि जैसा आप देख पा रहे होंगे कि फिलहाल बस में आग लगी हुई तो नहीं दिख रही है, लेकिन क्या आसपास आग लगी हुई थी जिसे बुझाने के लिए पुलिस वाले पानी लेकर जा रहे थे, यह एक सवाल बना हुआ है। manish sisodia का जो ट्वीट है, अगर उसकी बात करें तो सीधे तौर पर वो पुलिस पर यह गंभीर आरोप लगा रहे हैं कि पुलिस वालों के संरक्षण में ही यह आगजनी हुई है, यानी पुलिस की मिलीभगत है। लेकिन दिल्ली पुलिस इससे इनकार कर रही है। दिल्ली पुलिस की तरफ से आधिकारिक तौर पर यह कहा गया है कि आग को बुझाने के लिए पुलिस वाले उधर जा रहे थे, ना कि आग लगाने के लिए। और जबरदस्त राजनीति शुरू हो चुकी है आज की इस घटना को लेकर। aam aadmi party और बीजेपी बिल्कुल आमने सामने। आपको पता है दिल्ली में आने वाले दिनों में चुनाव भी हैं और उसी चुनाव की आहट को आप साफ तौर पर समझ पा रहे होंगे। लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण यह है कि क्या इस तरह की घटनाओं पर राजनीति होनी चाहिए। आज दिन में यह खबर आई थी, बड़ी खबर। तीन चार दिनों से jamia millia islamia यूनिवर्सिटी के छात्र प्रदर्शन में लगे हुए थे, प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन आज अचानक से हालात जो हैं वो काबू से बाहर हो गए और उसके बाद का दृश्य आपके सामने है, क्या-क्या हुआ एक के बाद एक। भीड़ में कई अराजक तत्व शामिल हो गए, ये कहा जा रहा है। चूंकि जामिया के जो छात्र हैं वो तो साफ तौर पर इनकार कर रहे हैं, उनका यह कहना कि हमने ये हिंसा नहीं की है। तो आखिर ये कौन लोग थे, ये सवाल है। बीजेपी कह रही है कि aam aadmi party के नेता थे। aam aadmi party के नेताओं का कहना है कि उनका हाथ इन सबके पीछे नहीं है, बीजेपी जानबूझकर राजनीतिक उद्देश्य से इस तरह के इल्जाम लगा रही है।